नमस्कार दोस्तों, इस चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, फटी एरियो का स्थायी समाधान के लिए हम वीडियोस आपको दे रहे हैं। तो आज के वीडियो में हम बतला रहे हैं आपको कि फटी एरियो का समाधान किस तरह से किया जाए, अर्जेंटली उसको किस तरह से ख़त्म किया जाए। दोस्तों, एरियो का फटना जो है बहुत सारी प्रक्रियाओं पर डिपेंड करता है। फर्स्ट तो वो हम अगर एरियो का सही मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं तो इसके वजह से रूखा सूखा हो जाता है और सूखी एरिया जो अक्सर फटने लगती हैं। तो सबसे फर्स्ट यहाँ पे हमने आज का वीडियोज में जो बताना है उसमें हमने तीन चार चीज़ों को मिला के जो आपके लिए रेमेडीज़ बना रहे हैं उसमें हमने तीन चार चीज़ों का यूज़ किया है और किस तरह बनाया ये देखना आपको देखना ज़रूरी है। फिर उसको लगाने की कौन सी विधि किस तरह से लगाना है ये ये पूरी देखना आपको बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए हम आपको वीडियोस बनाने में फर्स्ट हमको आलमंड ऑयल जो बादाम का तेल होता है, बादाम के तेल का यूज़ किया है। आपको आपके नीड के हिसाब से, ज़रूरत के हिसाब से बादाम का तेल लेना है। हमने यहाँ पे आधा चम्मच जो है बादाम का तेल लिया है। ये आधी चम्मच बादाम का तेल हमने डाला इसमें। सेकंड जो चीज़ आपको लेना है, मोमबत्ती को लेना है। मोमबत्ती का जो मोमबत्ती जो कैंडल्स आप यूज़ करते हैं, घर में यूज़ करते हैं या उस मोमबत्ती को, जला हुआ मोमबत्ती का जो है पार्ट होता है, जला हुआ मोमबत्ती का जो मोम होता है उसको यूज़ करना है। जली हुई मोमबत्ती का से निकला हुआ मोम जो होता है वो फटी एरियो के लिए स्थायी समाधान उससे निकलता है। तो ये जले हुए मोमबत्ती का पार्ट्स आपको यूज़ करना है। ये हमने मोमबत्ती जलाया है, जलाने के बाद जो उसका पार्ट्स निकलता है, ये देखिए उसका पार्ट्स निकल रहा है, जला हुआ मोम जो है निकल रहा है। इस तरह से आधी चम्मच आपको एक आधी मोमबत्ती जला के उसका पार्ट्स लेना है। ये पार्ट्स आप ले रहे हैं इस तरह से। ये देखिए, ये हमने, आप चाहें तो इसमें भी ले सकते हैं, आप इसमें भी जली हुई मोमबत्ती का जो है वो उसका केमिकल जो मोम का है वो आपके वो ले लेना है। ये हमने ले लिया है। ये आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से, आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से भी इसको निकाल सकते हैं। तो ये आपको इसमें मिला देना है। ये जली हुई मोमबत्ती का पार्ट्स जो है उसको ये देखिए, ये पार्ट्स अब इसमें मिला देना। ये मिलाने के बाद आपको यूज़ करना है फेस वॉश का। जो भी फेस वॉश आप यूज़ करते हैं, आप हमने यहाँ पे आपको ये clean and clear, clean care का और दूसरा जो हमने यूज़ किया है हिमालय का फेस वॉश यूज़ किया है। तो जिस फेस वॉश का आप यूज़ करते हैं उसका आपको आधा, आधी चम्मच, उस फेस वॉश का आधी चम्मच आपको उसमें मिलाना है। ये हमने आधी चम्मच फेस वॉश का इसमें मिलाया, ये निकाला और निकालने के बाद आपको आधी चम्मच फेस वॉश ये इसमें डाल के अब इसको आपस में अच्छे से फेंट के और इसको एक पेस्ट की तरह बनाना है, चाहे जिस तरह से आपको बनाना पड़े। ये एक पेस्ट की तरह, ये बादाम का तेल, फेस वॉश और जली हुई मोमबत्ती का मोम, ये इससे आपको पेस्ट, ये पेस्ट बन गया है। सपोज that ये पेस्ट बन गया है। अब इसको आपको फटी एरियो पे अप्लाई करना है। तो अप्लाई करने से पहले आपको एरियो को अच्छे से साफ कर लेना है। किसी भी सा-, साबुन से आप साफ करते हैं उससे साफ कर लेना है या वाटर से आपको धो लेना है। ये आप मैंने बना दिया है, ये देखिए ये एक क्रीम की तरह बन गया है। अब आप जिस तरह से इसको साफ करने के बाद आप एरियो पे इसको अप्लाई करना है, तो उसके लिए आप कॉटन जो होता है, माचिस की जो तिली होती है, माचिस की तिली में कॉटन लगा के आप इसमें ये देखिए ये लगा के आप उस पर लगा सकते हैं, या तो उंगली के पोर से भी आप उसको उंगली के पोर में इस तरह से लगा के और फिर आप वो फटी हुई एरियो पे आपको अप्लाई करना है, धीरे धीरे अप्लाई करके। और जो एरिया जो ज़्यादा ही डीप में फट गई हैं तो उस पर इसको भर के और फिर उसमें मसाज करना है। मालिश करने के बाद पूरा इस तरह से उसको मसाज करके और मिला देना है फिर। और आधे घंटे के बाद आप चाहें तो धो सकते हैं या ओवरनाइट इसको छोड़ सकते हैं। सुबह में आप इसको साबुन से साफ़ कर लेंगे या जो जिस चीज़ से आप शैम्पू के द्वारा, साबुन के द्वारा साफ़ कर लेंगे। साफ करने के बाद आप उसको कुछ, उस पर कुछ भी यूज़ नहीं। इस तरह से आप आ, इसको सप्ताह में दो तीन दिन लगाने से और नॉर्मली दस दिन से पंद्रह दिन महीना में लगाने के बाद आपकी एरिया जो है साफ़ हो जाएंगी। वो एरिया जो है उसमें मॉइस्चर आ जाएगा और फटने की समस्या रुक जाएगी, जो फटा हुआ है उसको क्लीन हो जाएगा। तो दोस्तों सुबह में जो है हम आपकी हेल्थ से और ब्यूटी से रिलेटेड वीडियो अपलोड करते हैं। अपने वीडियो को देखने के लिए सुबह सात बजे आप हमारे वीडियोस के लिए वेट करेंगे। सुबह सात बजे आप चैनल को सब्सक्राइब कर।